क्या देख रहे हो भैया, ये facebook के प्रोफाइल का रीच है, ये कोई page का रीच नहीं है। और आप भी अपने प्रोफाइल के रीच को कुछ इस प्रकार से बना सकते हो, कुछ सेटिंग्स को कर कर और कुछ इंपॉर्टेंट ट्रिक को लगाकर। और केवल रीच ही नहीं, अगर मैं monetization में चले जाता हूं तो सारा टूल्स मोनेटाइज है। देख लो भैया, सारे monetization टूल से तगड़ा इनकम हो रहा है, और वो भी facebook के प्रोफाइल से। अगर मैं इसको बैक लाकर आपको दिखा दूं तो यहां पर देख लो भैया, ये कोई facebook का page नहीं है, ये facebook का प्रोफाइल है। और प्रोफाइल से इतना तगड़ा अर्निंग होता है और प्रोफाइल की वीडियो धड़ेले से वायरल होती है। बस आपको उसमें कुछ सेटिंग्स लगाना होता है और कुछ ऐसे ट्रिक होते हैं जिसको आपको फॉलो करना होता है। आज मैं आपको सारा चीज सिखा दूंगा, कौन-कौन सी सेटिंग्स करना है, कौन-कौन से ट्रिक लगाना है और क्या-क्या आपको करना है जिससे आप प्रोफाइल से तगड़ा पैसा कमा पाओ और उसकी वीडियो धड़ेले से वायरल कर पाओ। आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। वीडियो को लाइक करके एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिएगा। चलिए बिना टाइम वेस्ट किए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहां से आपको बिल्कुल डिटेल में और लाइव प्रूफ समझाने के लिए मैंने अपने मोबाइल का स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर दिया है। स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन करने के बाद सबसे पहले आपको अपना facebook खोलना है। facebook खोलने के बाद आपको अपने facebook के प्रोफाइल पे चले जाना है। देख सकते हैं ये मेरा facebook का प्रोफाइल है जो कि देखने में बिल्कुल भद्दा और एकदम गंदा लग रहा है, ठीक है। तो भैया जो आप facebook का प्रोफाइल बनाते हैं या फिर अगर आपका बहुत पुराना प्रोफाइल है तो उसमें कोई भी सेटिंग ऑलरेडी आपको किया हुआ नहीं मिलेगा। आपको सेटिंग करके इसमें कुछ टिप्स लगाना है जिससे आपका अकाउंट धड़ेले से वायरल होगा और उससे आपका तगड़ा इनकम होगा। तो भैया अब बात कर लेते हैं, एक एक सीढ़ी को एकदम स्टेप बाय स्टेप लेके चलेंगे। तो सबसे पहले आपको यहां से समझना होगा, तो आपको अपने facebook के प्रोफाइल के फ्रेंड वाले सेक्शन पे चले जाना है। फ्रेंड वाले सेक्शन पे जाने के बाद यहां पर आपको क्या करना है, your friend का आपको एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा यहां पर, तो your friend पर आपको क्लिक कर देना। और जैसे ही your friend पर आप क्लिक कीजिएगा तो यहां से देख सकते हैं कि इसमें 633 फ्रेंड ऑलरेडी मेरे बने हुए हैं, ठीक है। तो आपको कुछ नहीं करना है, जितने भी फ्रेंड आपको ऑलरेडी बने हुए हैं सारे को सबसे पहले आपको अनफ्रेंड कर लेना है। सारे को देखिए कुछ इस प्रकार से अनफ्रेंड पर क्लिक करके, थ्री डॉट पे अनफ्रेंड पर क्लिक करके सारे को अनफ्रेंड कर लेना। अब बोलोगे भैया आप इसको अनफ्रेंड क्यों करवा रहे हो, तो इसके पीछे एक लॉजिक है, इसको समझिएगा। भैया आपका जो facebook का अकाउंट है वो तो बहुत पुराना है, तो जाहिर सी बात है उसमें आपने जितने भी फ्रेंड को बनाए होंगे वो बहुत पुराना होंगे। तो जो आपके पुराने फ्रेंड होंगे उसमें बहुत सारे जो अकाउंट है ना वो ऑलरेडी डीएक्टिवेट हो चुके होंगे। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिसके पास आपका नोटिफिकेशन ही नहीं जाता होगा, आपका पोस्ट रिकमेंड ही नहीं होता होगा। तो भैया ऐसे फ्रेंड मेरे क्या पोस्ट को बूस्ट मारेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आपके जितने भी फ्रेंड है सारे को अनफ्रेंड मार लीजिएगा, सारे को, ठीक है। अनफ्रेंड मारने के बाद एक दिन में 100, 150, 200 अनफ्रेंड मार लीजिएगा। सारे को अनफ्रेंड मारने के बाद अब आपको क्या करना है, यहां से आके आपको नए नए फ्रेंड को ऐड करना है जो कि आपका फ्रेंड सिमिलर लैंग्वेज और सिमिलर कैटेगरी के साथ होने चाहिए। जो भी कैटेगरी के आप वीडियो अपने प्रोफाइल पे बनाइएगा उसी कैटेगरी अगर आप हिंदी में रिलेटेड बात करते हैं तो भैया देख लीजिएगा उनके प्रोफाइल पे जाके आपको ऑटोमेटिक पता चल जाएगा कि हिंदी ऑडियंस है कि क्या है। तो सारे को जो है या तो कंफर्म कर लीजिएगा नए नए फ्रेंड रिक्वेस्ट को, या फिर सारे को जो है यहाँ पर add friend add friend add friend कर लीजिएगा। ऐड फ्रेंड करने के बाद अब आपको अपने facebook के प्रोफाइल पे अब फिर से आपको 5000 फ्रेंड को ऐड कर लेना होगा। 5000 फ्रेंड को जैसे ही नए नए फ्रेंड को ऐड कीजिएगा, फिर आपको अपने facebook के प्रोफाइल पे चले जाना है। facebook के प्रोफाइल पे जाने के बाद यहां पर आपको थ्री डॉट पे क्लिक कर लेना है। जैसे यहां पर थ्री डॉट पे क्लिक करके टर्न ऑन facebook के प्रोफेशनल मोड, यहां पर देख सकते हैं turn on Facebook professional mode. 5000 friend को पहले ऐड कर लीजिएगा, उसके बाद टर्न ऑन facebook के प्रोफेशनल मोड पे क्लिक कीजिएगा। देख सकते हैं facebook के प्रोफेशनल मोड पे जैसे ही टर्न ऑन पे क्लिक कीजिएगा, यहां पर आपका इनसाइट्स दिखाएगा, कंटेंट के बदले पैसे मिलेंगे। और यहां पर जैसे ही इसको टर्न ऑन कीजिएगा ना, तो आपका जितना भी 5000 फ्रेंड को जो कि मैंने आपको ऐड करने के लिए बताया है, वो भैया आपके नए नए फ्रेंड है। दूसरी बात, आपको उन्होंने अभी ऐड किया है, तो जितने भी आपके फ्रेंड है सारे फ्रेंड आपके फॉलोअर में कन्वर्ट हो जाएंगे, और सारे फ्रेंड आपके फॉलोअर में कन्वर्ट होंगे तो भैया आपने तो उनको अभी अभी ऐड किया है, तो आप जो भी वीडियोस डालिएगा उनका इंप्रेशन उनके पास जाएगा और वो आपके वीडियोज को देखेंगे तो आपका वीडियो सबसे पहले बूस्ट मारेगा। दूसरा बेनिफिट आपका ये होगा, ऐसे ही आप facebook के प्रोफेशनल मोड को ऑन करके facebook के प्रोफेशनल मोड पे जाते हैं, थोड़ा सा नीचे स्लाइड करके मोनेटाइजेशन पर चले जाते हैं, और जैसे ही आप मोनेटाइजेशन पर जाते हैं तो यहां पर आपको पता होगा कि भैया मोनेटाइज करने के लिए, इन स्ट्रीम एड को मोनेटाइज करने के लिए आपको 5000 फॉलोअर्स का जरूरत पड़ता है और उसके साथ 60000 मिनट्स के क्राइटेरिया को आपको फुल करना होता है। तो भैया जैसे ही आपने 5000 फ्रेंड्स को ऐड करके उसको प्रोफेशनल मोड में कन्वर्ट किया, आपका 5000 फॉलोअर्स तो ऐसे ही एक क्राइटेरिया कंप्लीट हो गया। केवल आपको वीडियोस डालना है और आपके वॉच टाइम के क्राइटेरिया को कंप्लीट करना है, उसके बाद आपका प्रोफाइल मोनेटाइज हो जाएगा। और उस पर भैया प्रोफाइल मोनेटाइज होगा, उस पर आपको बोनसेस भी मिल जाएंगे, उस पर आपको एड ऑन रील भी मिल जाएंगे, और भैया वीडियोस बनाने के बदले आपको पैसे मिलेंगे। तो अब बात कर लेते हैं भैया हमको उस पर वीडियोज कैसे वायरल होगा, ठीक है। तो वीडियो वायरल करने के लिए उसमें आपको इंपॉर्टेंट settings को करना होता है, ठीक है। तो वो इंपॉर्टेंट settings कैसे करेंगे, तो इंपॉर्टेंट settings करने के लिए सबसे पहले आपको अपना facebook के प्रोफाइल पे क्लिक करना है, और यहां पर प्रोफाइल पे आने के बाद यहां पर थ्री डॉट पे क्लिक करके यहां पर आपको जो है यहां पर देखिए सेटिंग एंड प्राइवेसी का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, तो सेटिंग एंड प्राइवेसी पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सेटिंग एंड प्राइवेसी पे क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएंगे। आपको नीचे स्लाइड करना है, नीचे स्लाइड करना है, नीचे स्लाइड करने के बाद सबसे पहले देखिए how to find and contact you, यहां पर आपको ये ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही इस पर क्लिक कीजिएगा तो यहां पर देखिए आपको एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, who can send you friend request, ठीक है। तो भाई जब who can send you friend request, भैया जब मैंने ऑलरेडी 5000 फ्रेंड्स को फुल करके रखा है तो सबसे पहले ये अगर आपका एवरीवन रहेगा तो इसको फाइंड सब फ्रेंड कर लीजिएगा, क्योंकि मैंने ऑलरेडी 5000 फ्रेंड्स को ऐड करके रखा है तो अब मुझे फ्रेंड बनाने का जरूरत ही नहीं है। तो मेरे पर रिक्वेस्ट भेज के लोग क्या करेंगे, उससे अच्छा उनको फॉलो का ऑप्शन दिखाएगा, तब उनके लिए ज्यादा बेटर ऑप्शन रहेगा। तो यहां पर फाइंड फ्रेंड, अगर ये आपका पब्लिक है तो इसको फाइंड आउट फ्रेंड कर लीजिएगा। उसके बाद who can see your friend list, इसको केवल आपको ओनली मी कर लेना है, ठीक है। फ्रेंड लिस्ट किसी को क्यों दिखाना, किसी को भी फ्रेंड लिस्ट नहीं दिखाना है, इसको ओनली मी कर लेना है। उसके बाद who can look up using the email provided, आपने जो ईमेल डाला है वो कौन-कौन देख सकते हैं, तो इसको भी भैया ओनली मी कर लीजिएगा, ठीक है। ये सारे को यहाँ पर इसको ओनली मी कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको एक और ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, हु कैन लुक योर, मतलब आपका जो फोन नंबर है यहाँ पर देख सकते हैं ये वाला सेटिंग में वो कौन-कौन देखने चाहिए, तो इनको भी, इसको भी अगर आपका एवरीवन फाइंड फ्रेंड रहेगा तो इसको ओनली मी कर लीजिएगा। इसको ओनली मी करने के बाद allow search engine outside on Facebook profile to your link, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ये ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा। तो भैया ये अगर आपका बंद रहेगा ना तो आपका जो लिंक से है ना वो आपका आउटसाइड में, मतलब कहीं पर अगर आप सर्च कीजिएगा ना तो वो आपका नहीं दिखाएगा, तो इसको सिंपली ऑन कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद यहां पर कहता है allow your profile to be recommended to your people looking similar profile, मतलब सिमिलर प्रोफाइल के तरह आपका प्रोफाइल भी रिकमेंड करेगा। अगर भैया मेरे प्रोफाइल और आपका प्रोफाइल सिमिलर रहेगा तो भैया आपका प्रोफाइल भी मेरे ऑडियंस के पास रिकमेंड करेगा। तो भाई अगर ये ऑफ है तो सिंपली ये सारे सेटिंग को ऑन कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद अब आपको थोड़ा सा नीचे स्लाइड करना है, यहां पर आपको पोस्ट का आपको एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, तो पोस्ट पे क्लिक कर दीजिएगा। पोस्ट पे क्लिक करने के बाद who can see your future post, अगर ये भैया पब्लिक नहीं रहेगा ना तो कितना भी माथा लगा लीजिए आपका कंटेंट कभी भी वायरल होने वाला नहीं है। तो अगर भैया ये आपका फाइंड फ्रेंड है या फिर कुछ और है तो इसको सिंपली पब्लिक कर लीजिएगा, इसको पब्लिक कर लीजिएगा एकदम, इसको एकदम एनी हाउ, सबसे ज्यादा यही है बबुआ, इसको पब्लिक रहना ही रहना है। अगर ये पब्लिक नहीं है फिर कोई फायदा नहीं है वीडियोज डालने से। भैया वीडियोज डालोगे अगर आपके केवल फ्रेंड देखेंगे आपका वीडियो कभी वायरल नहीं होगा, ये हमेशा आपका पब्लिक होना चाहिए, ठीक है। इसको पब्लिक करने के बाद स्टोरी वाले ऑप्शन पे चले जाइएगा, स्टोरी प्राइवेसी इसको भी भैया पब्लिक कर लीजिएगा। इसको पब्लिक करने के बाद इसको सेव कर लीजिएगा। फिर यहाँ से अलाउ टू शेयर स्टोरी इसको पब्लिक, सारे को यहाँ से ऑन कर लीजिएगा, सारे सेटिंग को इसको पब्लिक करना है। उसके बाद सारे को mention public, story reply public, archive story public, सारे चीज को ऑन कर लीजिएगा, ठीक है। यहाँ से सारे सेटिंग देख सकते हैं, सारा सेटिंग मेरा ऑन है, इसको सारे को ऑन कर लीजिएगा। इसको ऑन करने के बाद यहां पर आपको रील का आपको एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, रील पर क्लिक कर लीजिएगा। रील पर क्लिक करने के बाद यहां से देखिए allow anyone to remix your future public reel, इसको भी सिंपली आपको ऑन कर लेना है। उसके बाद यहां allow other to share your reel to other their story, आपकी रील को जो स्टोरी में लगा सकते हैं या नहीं, इसको भी आपको ऑन कर लेना है। और रील डिफॉल्ट ऑडियंस, इसको भी भैया देखिए ये फ्रेंड होल था, ठीक है, तो भैया मेरा रील कभी वायरल नहीं होता, तो इसको भी आपको सिंपली पब्लिक कर लेना है। इसको भी देख सकते हैं यहाँ से अलाउ डिफॉल्ट ऑडियंस, इसको भी आपको पब्लिक कर लेना है। इसको पब्लिक करने के बाद यहां से फॉलोअर एंड पब्लिक कंटेंट पे चले जाना है। यहां पर जाने के बाद हु कैन फॉलो मी, ये हमेशा पब्लिक होना चाहिए, वरना आपको कोई फॉलो नहीं कर पाएगा, ठीक है। ये सेटिंग को आपको पब्लिक कर लेना है। Who can see your follower on timeline, इसको भी आपको पब्लिक कर लेना है। Who can see you page listed your follow, इसको भी आपको पब्लिक कर लेना है।
पब्लिक पोस्ट कमेंट, इसको भी आपको पब्लिक कर लेना है, ठीक है। सारे को पब्लिक या तो आपका ऑलरेडी रहेगा, अगर नहीं रहा तो भैया ये सारे को आप पब्लिक कर लीजिएगा। देखिए इसको भी पब्लिक, इसको भी पब्लिक, यहां से देख सकते हैं शो मोस्ट रिलेवेंट कमेंट, इसको भी पब्लिक, यहाँ पे ऑफ रिव्यू कमेंट प्रीव्यू, इसको भी आपको क्या है ऑन कर लेना है, ठीक है। यहाँ से देख सकते हैं public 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 public, और ये दोनों सेटिंग को ऑन कर लीजिएगा। इसको ऑन करने के बाद यहाँ पर देखिए ब्लॉक फिल्टर ये ऑफ है, तो भैया इसको भी आपको ऑन कर लीजिएगा। और यहाँ पर अगर कोई कोई ऐसा गाली होता है जो कि आपको स्टार्टिंग में आप जब स्टार्ट करते हैं ना तो लोग आपको गाली वाली दे देते हैं, तो यहाँ पर जो भी गाली का नाम ऐड कीजिएगा, जैसे मान लीजिए बे एक गाली है, तो ये ऐड करने के बाद यहाँ पर डन पे क्लिक कीजिएगा तो देखिए ये बे ऐड हो गया। अगर मेरे कमेंट बॉक्स में कोई बे लिखेगा ना तो वो कमेंट फिल्टर हो जाएगा और वो कमेंट हाइड हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से जो भी गाली का नाम है, क्या क्या गाली का नाम है वो मुझे बताना नहीं पड़ेगा, आप ऐड कर लीजिएगा, जिससे क्या होगा कि आपको कोई कमेंट वगैरह में गाली वाली नहीं देगा, ठीक है। ये सारे चीजों को ऑन कर लीजिएगा। इसको ऑन करने के बाद यहाँ पर चले आइएगा, यहाँ पर थोड़ा सा नीचे में देखिए फॉलोअर्स के नीचे में प्रोफाइल एंड टैगिंग का आपको एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, तो उस पर सिंपली क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही उस पर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर देखिए who can post on your profile, यहाँ पर इसको जो है ना आपको ओनली मी कर लेना है, ठीक है। अगर आपका फ्रेंड रहे तो भैया इसको ओनली मी कर लीजिएगा। इसको जैसे ही ओनली मी कीजिएगा तो अगर आपको कोई टैग करता है ना तो भैया लोगों के टैग, अगर आपको बहुत ज्यादा लोग टैग करेंगे तो आपकी प्रोफाइल पर आपकी वीडियो से ज्यादा दूसरे की वीडियो दिखाई देगी। तो भाई आपके फॉलोअर आपके प्रोफाइल को चेक करने आएंगे तो वहां पर आपकी वीडियोज नहीं दिखेगी। तो यहाँ पर टैग वाला ओनली मी कर लीजिएगा। यहाँ पर who can see what other post on your profile, यहाँ पर एवरीवन इसको रहने दीजिएगा। यहाँ से allow to share your post on a story there, इसको ऑन कर लीजिएगा। Who can see your future tagging option, तो इसको क्या कीजिएगा ना, इसको ओनली मी कर लीजिएगा, ठीक है। और यहाँ पर उसके नीचे एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, इसको भी आपको ओनली मी कर लेना है, ठीक है। यहाँ पर और ये दोनों सेटिंग को ऑन कर लेना है, मतलब रिव्यू टैगिंग इसको भी ऑन कर लेना है और इसको भी ऑन कर लेना है। ये सारे सेटिंग को ऑन करने के बाद अब आपको थोड़ा सा बैक चले आना है, बैक चले आना है, फिर से आपको बैक आना है। बैक आने के बाद यहां पर क्लिक करना है। यहां पर क्लिक करने के बाद जैसे ही मैं व्यू एज पे क्लिक करता हूं तो यहां से देख सकते हैं कि मेरा प्रोफाइल कुछ इस प्रकार से देखने में एकदम तगड़ा और बिल्कुल अच्छे तरीके से सजाया हुआ लग रहा है। यहां पर देख सकते हैं कि मेरे फॉलोअर्स भी शो कर रहे हैं, मेरे फॉलोइंग लिस्ट भी शो कर रहे हैं, ठीक है। तो यहां से अब क्या करना है, इतना काम करने के बाद अब केवल और केवल हमको अपने प्रोफाइल पे तगड़ा तरीके से वीडियोज और फोटो को डालना है, ठीक है। यहां से अगर मैं कोई भी वीडियोज को डालता हूं तो यहां से देख सकते हैं कि ये मेरा पब्लिक हो गया है और यहाँ पे टाइटल वगैरह लिख के आप अपने वीडियोज को बिल्कुल अच्छे तरीके से डाल सकते हो। अगर आपको facebook पे प्रोफाइल पर वीडियो डालने के लिए सीखना है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां पर क्लिक करके आप वो वीडियो को देख सकते हो। अगर आपको अपने facebook के प्रोफाइल पर वीडियोज को वायरल करना है उसका भी लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपको facebook पर एक नया प्रोफाइल बनाना है एकदम प्रॉपर अच्छे तरीके से, एकदम मस्त तरीके से, उसका भी लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो वो तीनों वीडियो को देख लीजिएगा, उसके बाद आप प्रोफाइल से पैसे कमाने के लिए रेडी है। उसके बाद वीडियो डालकर धड़ेले से वायरल कीजिएगा और उसको मोनेटाइज करके अच्छे खासे पैसे कमाइएगा। अगर आपने यहां तक वीडियो देखा तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब करके एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।